अब तक हमने किस प्रकार के vegetative propagation के बारे में पढ़ा है? Cutting और Grafting बिल्कुल सही क्या आप जानते हैं कि Grafting देखने में जितनी आसान लगती है उतनी है नहीं? यहाँ कई तरीके हैं जिनसे हम अलग-अलग plants को graft कर सकते हैं हम यह सीख चुके हैं कि main plant को stock कहते हैं जबकि कटे हुए हिस्से को cyan कहते हैं क्या आप जानते हैं कि किस हिस्से के पास बहतर विशेष्टाएं होंगी? जाहिर है cyan के पास हमें जो विशेष्टाएं चाहिए वो कटे हुए हिस्से जो की cyan है उसमें होती हैं यहां कई ऐसे तरीके हैं जिनसे हम stock और sion को एक कर सकते हैं Grafting के दो main methods है Sion Grafting और Bud Grafting Sion Grafting में ज़रूरी नहीं कि stock पूरी तरह से एक बड़ा हुआ plant हो वो एक stump या बिना किसी branches के एक stem हो सकता है दूसरी और आम तोर पर stock एक ऐसा plant होता है जिसे pests और रोगों से कुछ नहीं होता है क्योंकि ये nutrition का main source होता है इसका एक बहुत अच्छा root system होता है Sion को stock के साथ कई तरीकों से graft किया जा सकता है पहले वाले को whip या tongue grafting कहते हैं क्या आप जानते हैं कि इस process में क्या होता है Sion और stock दोनों ही समान diameter के होते हैं एक बार ये पता लग जाने के बाद stock के उपर के end और cutting के base के end को तिर्चे तरीके से काटा जाता है अब इन दोनों कटे हुए ends को देखिए क्या आपने कभी jigsaw puzzle खेली है क्या आपको याद आ रहा है कि कैसे एक टुकड़ा दूसरे में fit होता है इसी तरह से Sion का एक दिर्चा end stock में बिल्कुल fit बैठेगा एक बाल जैसे ही ये हो जाता है तो हम इने एक कपड़े के टुकड़े के साथ मजबूती से बान देंगे कुछी दिनों में दोनों एक हो जाएंगे और एक सिंगल प्लांट की तरब बढ़ने लगेंगे Sion grafting के दूसरे method को wedge grafting कहा जाता है क्या आप जानते हैं कि एक wedge कैसे दिखता है वो बिल्कुल उसी shape का होता है जिसमें Sion cut किया जाता है लेकिन stock का क्या stock पर एक V-shape की cutting की जाती है इस V-shape की cutting Sion के wedge को stock में fit होने में मदद करती है दोनों को बांधने का सेम procedure दोराया जाता है और plant फिर एक होकर बढ़ने लग जाता है यहाँ एक और method है जिससे Sion grafting की जा सकती है इस method में stock का diameter sign के कई गुना ज्यादा बड़ा होता है अब इस crown को देखिए और सोचिए कि इस प्रकार की grafting इस crown से कैसे मेल खाती है stock इतना चोड़ा है कि कई signs इसके circumference के चारों और रखे जा सकते हैं लंबे wedges V-shaped cuts में fit होंगे और उन्हें एक साथ बांदा जाएगा लेकिन यहाँ इस plain surface के बारे में आपका क्या कहना है खेर, stump को सूखने से रोकने के लिए हम यहाँ grafting wax लगा सकते हैं यह techniques amazing है है न क्या आप जानते हैं कि economic benefits के साथ ज्यादा तर plants इन method से reproduce किये जाते हैं यह techniques बहुत ही असरदार हैं और यह कम समय में ज्यादा plants को multiply करने में मदद करती हैं और इन technique से plants की न सिर्फ अच्छी quantity मिलती है बलकि अच्छी quality भी मिलती है आपको क्या लगता है कि bud grafting क्या है जैसे कि नाम सुझाता है सायन एक branch के बजाए एक bud होगा bud grafting में stock पर एक T-shape का cut किया जाता है एक बार जैसे ही यह हो जाता है bud को बीच में रख दिया जाता है और मजबूती से बांद दिया जाता है आपको क्या लगता है कि कुछ दिनों में क्या होगा bud बढ़ जाएगा और अपने tissues को stock plant में फैला देगा और उनके साथ एक हो जाएगा यह एकता एक nutrition प्राप्त करने में और bud को बढ़ने में मदद करेगी जब plant बढ़ जाएगा तो नए bud की विशेशताएं प्लांट में आ जाएगी इस परकार यह grafting का एक और सफल तरीका होगा आप अपने बगीची के plants के साथ प्लांट में प्लांट में प्लांट में आएगा